हेलो दोस्तों, स्वागत है government education में। मेरा नाम है जितेंद्र, आप सभी का स्वागत करता हूं। तो चलिए आज हम आगे के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं और ये क्वेश्चन जो है हम General Science के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, जो कि आपके हर एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि General Science के क्वेश्चन जो है वो ऑलमोस्ट सभी एग्जामों का लेवल जो है वो सेम ही रहता है। तो जितने भी एग्ज़ाम हैं आए हुए हैं क्वेश्चन, उनको हम डिस्कस कर रहे हैं और ये हमारा नाइन्थ पार्ट है। और इससे पहले के अगर आपने पार्ट नहीं देखे तो यहाँ पर एक आई का बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके देख सकते हो। बाकी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो वहाँ पे भी आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, विज्ञान की एक शाखा जो जीवन या पृथ्वी से परे मौजूद जीवन की संभावनाओं से संबंधित है उसे क्या कहा जाता है। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान देने वाली बात है, ये पृथ्वी से परे, पृथ्वी से परे मतलब पृथ्वी के बाहर की दुनिया की बात की जा रही है। तो लैंग्वेज थोड़ा घुमा दिया है, तो इसका आंसर हो जाएगा एक्सोबायोलॉजी, यानी ए ऑप्शन, बी ऑप्शन जो है इसका आंसर होगा। पृथ्वी के बाहर जो भी दुनिया का अध्ययन किया जाता है उसे हम एक्सोलॉजी कहते हैं, एक्सोबायोलॉजी कहते हैं, जो भी जीव विज्ञान है बाहर की दुनिया का। ओके, और यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो दिया हुआ है एंटोमोलॉजी, तो ये जो है वो इंसेक्ट जो कीड़े मकोड़े होते हैं तो उनकी स्टडी को कहा जाता है। और माइकोलॉजी जो है वो फंगाई से रिलेटेड है। और पैलेंटियोलॉजी जो है वो जो फोसिल हुए एनिमल्स प्लांट्स के, तो उनके अध्ययन को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओरल पोलियो वैक्सीन के किसके द्वारा जो है वो विकसित की गई थी। ऑप्शन है एडवर्ड जेनर, बी ऑप्शन है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, सी ऑप्शन है अल्बर्ट साबिन और डी ऑप्शन है जॉनसन साल्क। ओके, तो देखिए कुछ चीज़ें तो आप एलिमिनेट कर दिया करो अगर आपको ऑप्शन, तो ये पहला एडवर्ड जेनर और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का जो है वो आपको सभी को पता ही होगा। एडवर्ड जेनर ने जो है वो चेचक यानी स्मॉल पॉक्स वैक्सीन है तो उसकी खोज की थी, और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग की बात की जाए तो पेनिसिलिन की खोज की थी, इन्होंने डिस्कवर किया था। ओके, और बाकी बात की जाए तो एल्बर्ट साबिन और जॉन साल्क, तो जॉन साल्क जो है ये पोलियो वैक्सीन से रिलेटेड है, लेकिन यहाँ पर और ओरल पोलियो वैक्सीन की बात की गई है तो सी ऑप्शन होगा इसका आंसर, याद रखना। एल्बर्ट साबिन जो है इन्होंने ओरल पोलियो वैक्सीन द्वारा इनके द्वारा विकसित की गई थी। अगर आपसे सिर्फ पोलियो की वैक्सीन पूछ लिया जाए तो जॉन साल्क लगाना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें से आपको विषम निकालना है। ऑप्शन है पारा, सेकंड ऑप्शन है पारद या क्विक सिल्वर, और सी ऑप्शन है हाइड्रा हाइड्राजीरम, और डी ऑप्शन है ब्रोमोस। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। बाकी जो पारा हुआ, क्विक सिल्वर हुआ, हाइड्राजिनस हुआ, तो इसमें जो है वो मरकरी रहता है, पारा ही रहता है, ये सभी जो है वो इसी के नाम से जाने जाते हैं। ओके, ब्रोमोस जो है वो अलग है, अलग है ये। और ब्रोमोस को ब्रोमीन से कंफ्यूज मत करना। ब्रोमीन जो रहती है वो अधातु है जो कि कमरे के तापमान पर लिक्विड अवस्था में रहती है। जैसे पारा हुआ ना तो वो धातु है जो कि कमरे के तापमान पर लिक्विड रहता है, और ऐसे ही ब्रोमीन जो रहती है वो अधातु होती है जो कि कमरे के तापमान पर लिक्विड रहती है। यहाँ पर पारे का जो एटॉमिक नंबर जो रहता है वो रहता है एट्टी, एच से डिनोट करते हैं इसको, ये भी याद रखना। अगला क्वेश्चन है, घरेलू सिलेंडर में एलपीजी में कौन सी जो है वो संग्रहित की जाती है? तो ऑप्शन है ठोस अवस्था में, गैस अवस्था में, तरल अवस्था में या किसी भी अवस्था में संग्रहित की जा सकती है। तो जो एलपीजी हम घरेलू सिलेंडर में यूज करते हैं तो वो किस फॉर्म में रहती है? तरल अवस्था में रहती है। तो एलपीजी का फुल फॉर्म भी याद रखना है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस या लिक्विड पेट्रोलियम गैस, दोनों के नाम से ही जाना जाता है एलपीजी को। और एलपीजी जो मिक्स रहती है वो हाइड्रोकार्बन जो रहते हैं उनका मिक्सचर रहती है, जिसमें मोस्टली जो है प्रोपेन हुआ और ब्रो ब्यूटेन हुआ। अब ब्यूटेन में भी आइसोब्यूटेन, अगर थोड़ा डिटेल में क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि क्या है तो आइसोब्यूटेन लगाना उसके साथ में। ओके, और थोड़े से अमाउंट में जो है वो ईथीन भी रहती है इसमें। और एलपीजी जो गैस रहती है उसमें जो हम बदबू आती है या सुगंध आती है तो वो क्या रहता है, मरकेप्टन मिलाया जाता है, जिसकी वजह से हमें पता पड़ जाता है कि सिलेंडर जो है वो लीक कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो वो मरकेप्टन की जो रहती है वो सुगंध रहती है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्लेटने प्लेनेटरी बॉडीज के लिए केपलर के नियम में से एक है? तो केपलर ने नियम दिया था, जो ग्रह होते हैं उनका जो घूर्णन हुआ, बाकी चीज़ें हुई, ये सब पे जो है वो इनके द्वारा नियम दिए गए थे। तो पहला ऑप्शन है, एक ग्रह का ग्रह पथ जो केंद्र बिंदुओं में से एक पर सूर्य के साथ एक अंडाकार होता है। तो ये बिल्कुल सही है, जो अंडाकार हमारा जो रहता है वो ग्रहपात रहता है एक तरीके से। अगला है, एक ग्रह और सूर्य को जोड़ने वाली एक रेखा खंड समय के बराबर अंतराल के दौरान बाहर बराबर क्षेत्रफल बनाती है, तो ये भी सही है। सी ऑप्शन है, एक ग्रह की कक्षीय अवधि का वर्ग अपने ग्रह पथ की अर्ध प्रमुख धुरी के घन के अनुपात में होता है। और फोर्थ ऑप्शन है, कक्षीय अवधि ग्रह के द्रव्यमान पर निर्भर करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, जो कि ये गलत है। ओके, तो जो कक्षीय अवधि ग्रह होती है तो वो कभी द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है, जबकि यहाँ पे बोला गया है निर्भर करता है या निर्भर होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, चेचक के लिए टीका किसने प्रदान किया था? ऑप्शन है एडवर्ड जेनर, बी ऑप्शन है रॉबर्ट कॉच, सी ऑप्शन है पर्ल केंड्रिक और डी ऑप्शन है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। तो अभी जस्ट मैंने इसी वीडियो में बताया था कि जो चेचक यानी स्मॉल पॉक्स की बात की गई है तो एडवर्ड जेनर जो है इनके द्वारा प्रदान किया गया था। तो ये ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। रॉबर्ट कॉच की बात की जाए तो इन्हें ये जो है वो बैक्टीरियालॉजी जो है वो फाउंडर हैं मॉडर्न बैक्टीरियोलॉजी के। और बाकी अगर बात की जाए पर्ल कैंड्रिक की, तो इन्होंने जो है वो फर्स्ट वैक्सीन बताई थी किसकी, जो वुफिंग कफ होता है, तो जो कि बैक्टीरियल डिसीज है, तो उसकी जो है फर्स्ट वैक्सीन बनाई थी इनके द्वारा, पर्ल कैंड्रिक के द्वारा। और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग की बात की जाए तो इन्होंने जो है वो पेनिसिलिन की डिस्कवर किया था, जो कि कवक से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, लुप्त प्राय भारतीय औषधि पौधा प्रजाति है। तो इसमें सीधा आपको जो है इसका नाम याद रखना है, तो नापेंडेनेथेंस। ओके, तो ये ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा, थोड़ा काफ़ी बड़ा नाम है, नापेंडेनेथेस। ओके, तो ये है, तो ये जो है वो एक पौधा होता है जो लुप्त हो रहा है, और ये कैसा पौधा है, कार्निवोरस है, मतलब जो है कीड़े मकोड़ों को बाकी जो है वो कार्निवोरस जानवर होते हैं, तो उसी तरीके का ये पौधा रहता है। ओके, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, नीचे दिए हुए शब्दों में से आपको ये जोड़ी बताना है, इसमें से कौन सी अलग है। तो यहाँ पर देखिए ओरिएंटोलॉजी की बात की गई है, तो जो कि बर्ड से संबंधित होता है, ओरिएंटोलॉजी जो रहती है जो पक्षियों के अध्ययन को कहा जाता है, तो ये सही है। माइकोलॉजी जो है वो फंगा से रिलेटेड है, तो ये भी सही है। बायोलॉजी जो है वो बॉटनी, तो ये बिल्कुल गलत है। बायोलॉजी जो रहती है वो जीवित जो भी लिविंग ह्यूमंस हुए, बाकी चीज़ें हुई, तो लिविंग जो रहती हैं उनके अध्ययन को कहते हैं। तो ये हमारा जो है वो इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये जो है वो गलत मिला हुआ है। और फाइकोलॉजी जो रहती है वो एल्गाई से संबंधित होती है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्न में से कौन सा दंत चिकित्सा द्वारा एनेस्थेटिक के लिए स्थापन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो एनेस्थेटिक जो रहती है उसमें जो दिया जाता है, जो दंत चिकित्सा होते हैं, तो उसमें जो है वो ऑप्शन है ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, नाइट्रस ऑक्साइड और डी ऑप्शन है क्लोरीन गैस। तो ये इसका आंसर हो जाएगा नाइट्रस ऑक्साइड। तो ये जो है वो डेंटिस्ट यूज करते हैं, और नाइट्रस ऑक्साइड को क्या कहता है, लाफिंग गैस भी कहते हैं। ओके, हास्य गैस भी कहा जाता है, याद रखना। इसका जो फॉर्मूला रहता है एन टू ओ। और ये जो है वो एक क्या ग्रीन हाउस गैसेस है। ग्रीन हाउस गैस में जो हुआ carbon dioxide, methane, nitrous oxide, water vapour, ozone, तो ये जो है वो ग्रीन हाउस गैस के अंदर भी आती है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, साबुन में एंटीसेप्टिक गुण निम्नलिखित मिश्रणों में से एक के कारण पाया जाता है। तो साबुन जो हम यूज करते हैं उसमें क्या रहता है, एंटीसेप्टिक रहता है, जैसे डिटॉल हुआ तो उसमें क्या जो है प्रेजेंट रहता है, तो ये रहता है बोथियोनॉल। तो ये ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। इसमें जो है वो सल्फर रहता है, ये एंटीबैक्टीरियल रहता है। ओके, तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन।
अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगर एक व्यक्ति रिकेट से पीड़ित है तो व्यक्ति में किसकी कमी है? तो विटामिन की कमी होगी, और कौन सी विटामिन की? ऑप्शन दिए हुए हैं vitamin K, vitamin D, vitamin A, vitamin जो है बी। तो रिकेट जो है वो विटामिन डी की कमी से होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा B option. Okay, vitamin K को जो है फिलिको फिलिक्योनॉन कहते हैं, जो कि बी ट्वेल्व में पाया जाता है। कोबाल्ट जो है वो पाया जाता है, तो ये भी याद रखना। और विटामिन ए जो है वो इसको रेटिनॉल कहते हैं, जिससे जो रतौंधी होती है ये रोग हो जाता है इसकी कमी से। और विटामिन बी की बात की है तो थायमिन कहते हैं। विटामिन बी वन जो रहती है उसे थायमिन कहता है दरअसल, और बेरी बेरी रोग जो होता है इसकी कमी से। बाकी विटामिन में और भी बहुत सारी विटामिन्स रहती हैं, तो ये आपको याद रखना है। बाकी बात की जाए तो विटामिन डी को जो है वो साइंटिफिक नेम किसे कहा जाता है? कैल्सीफेरोल को कहा जाता है। विटामिन ई के जो साइंटिफिक नेम रहता है टोकोफेरोल कहा जाता है। विटामिन ई को ब्यूटी विटामिन भी कहते हैं। तो ये विटामिन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, याद रखना इन सभी को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दबाव जो रहता है उसका मात्रक पूछा गया है, तो दबाव का मात्रक क्या होता है? न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, ओके, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है, याद रखना। तो पास्कल में एक जो है पास्कल जो रहता है वो दबाव का ही मात्रक रहता है, ये भी काफ़ी पूछ लिया जाता है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ये तो कम पूछा जाता है, पर ये जो पास्कल है वो किसकी यूनिट है? दबाव की यूनिट है, तो प्रेशर की यूनिट है, ये हमेशा याद रखना है। और ये भी याद रखना है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, थोड़े यहाँ पर दिख नहीं रहे होंगे पर मैं पढ़ रहा हूँ तो आई होप समझ में आ रहा होगा आपको। इसमें दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु पारद धातु मिश्रण का गठन करती है जब इसे किसी धातु के साथ मिश्रित किया जाता है। ऑप्शन है एल्यूमिनियम, सोना, चांदी, पारा। तो देखिए यहाँ पर इसी पारद धातु, तो पारद धातु से ही वर्ड निकला है पारा, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, जिसका सिंबल होता है एच जी और एटॉमिक नंबर जो रहता है वो 80 रहता है। तो याद रखना इसको क्विक सिल्वर, बाकी हमने अभी देखा था, तो ये सब जो है नाम से याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, सोनार का पूरा नाम पूछा गया है, तो काफ़ी बार हमने देखा हुआ है ये, इसे बोलते हैं साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। इसका यूज जो है हम पनडुब्बी जो हुए, सबमरीन हुए, तो पानी के अंदर जो है यूज करते हैं और इसके माध्यम से जो है वो हम पता पड़ता है कौन सी ऑब्जेक्ट हुई वो कितनी दूर है, तो याद रखना है। और रेडार जो हुआ था वो वायुमंडलीय हवाई जहाज हुए तो इनमें यूज किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी गैस अक्रिय गैस नहीं है? तो अक्रिय गैस के अंदर आपको पता होना चाहिए जितनी भी अक्रिय गैस हैं, जिसे जीरो ग्रुप की गैस भी कहा जाता है, तो इन सभी के नाम याद रखना है। मैं आपको बता देता हूँ, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। तो ये सभी जो है वो इनर्ट गैसें हैं, अक्रिय गैसें हैं, जीरो ग्रुप की गैसें हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पर हीलियम, नियॉन, रेडॉन, तो ये सभी हैं अक्रिय हैं। बचा क्या? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन जो रहती है वो नॉन मेटल गैस रहती है, इसका एटॉमिक नंबर जो रहता है वो एक और एटॉमिक मास नंबर जो रहता है वो भी एक रहता है। हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप होते हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम जिसे हैवी वाटर हाइड्रोजन भी कहते हैं, और है हैवी वाटर जिसमें H two D two O रहता है, तो ये भी उसी का फुल उसी से संबंधित है। और एक रहता है वन एच थ्री जिसे बोलते हैं ट्राइटीनियम, ट्राइटियम। ओके, तो ये जो है वो तीन आइसोटोप रहते हैं हाइड्रोजन के। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हमारे वातावरण में कितनी प्रतिशत नाइट्रोजन रहती है? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। हमारे वातावरण में जो है वो सेवेंटी एट परसेंट जो है वो नाइट्रोजन रहती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। बाकी ऑक्सीजन जो रहती है वो ट्वेंटी वन परसेंट रहती है, कार्बन जो रहती है पॉइंट जीरो फाइव परसेंट रहती है, और आर्गन जो रहती है, जो कि आर्गन जो है वो अक्रिय गैस है। ये पूछ लिया जाता है कि आर्गन कौन सी अक्रिय गैस जो कि वातावरण में उपस्थित रहती है, तो याद रखना आर्गन जो कि point zero nine three, okay, point nine three percent जो है वो प्रेजेंट रहती है वातावरण में। बाकी अगर आपसे पूछ लिया है कि जो अर्थ की क्रस्ट है तो उसमें कौन कौन सी चीज़ें जो है वो प्रेजेंट रहती हैं, तो ऑक्सीजन हुआ, सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन पाया जाता है जो कि फोर्टी सेवन के परसेंट के करीबन रहता है ऑक्सीजन। उसके बाद सिलिकॉन रहता है ट्वेंटी सेवन परसेंट, और धातु जो रहती है एल्युमिनियम रहती है जो कि एट परसेंट रहती है। उसके बाद आयरन रहती है जो कि फाइव परसेंट रहती है। तो ये सभी के याद रखना है। देखिए सिलिकॉन जो होगा ये सेमीकंडक्टर है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी जो सेमीकंडक्टर धातु है जो कि अर्थ क्रस्ट में पाई जाती है, तो याद रखना सिलिकॉन है। और आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे अधिक कि किस धातु की मात्रा अर्थ क्रस्ट में पाई जाती है, तो सबसे पहले क्या एल्यूमिनियम पाई जाती है जो कि आठ परसेंट है। उसके बाद आयरन आती है। बाकी बात और भी कैसे रहती हैं, कैल्शियम हुआ, सोडियम, पोटेशियम हुआ, मैग्नीशियम हुआ, तो इनके छोटे छोटे बहुत ही कम मात्रा में रहती हैं। पर जो मैंने ये ऊपर वाली चीज़ें बताई हैं तो इन्हीं को याद रखना है, इन्हीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। आयोडीन की कमी से जो है वो घेंघा रोग होता है, यानी गॉट्रिक होता है या गंडमाला जिसे कहा जाता है। तो बी ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। ओके, और नाइट ब्लाइंडनेस जो रहता है वो ए की कमी से होता है विटामिन, स्कर्वी जो है विटामिन सी की कमी से होता है, और रिकेट्स जो रहता है विटामिन डी की कमी से होता है। तो ये भी याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, मकड़ियों का अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो जो स्पाइडर्स रहती हैं, मकड़ियाँ रहती हैं, इनके अध्ययन को क्या बोलते हैं? आर्कनोलॉजी, यानी फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा, मकड़ी के अध्ययन को कहते हैं। और एंथ्रोपोलॉजी जो है वो मनुष्य, ह्यूमन जो रहते हैं उनके अध्ययन को कहते हैं। तो स्टडी ऑफ ह्यूमन को जो है वो एंथ्रोपोलॉजी कहा जाता है। एपियोलॉजी जो है वो किसके कहा जाता है? ये जो हनी बीम्स होती हैं, मधुमक्खियाँ होती हैं, तो उनको कहा जाता है। और साइनोलॉजी जो है वो साइनो से कैनाइन आता है, कैनाइन जो रहते हैं वो कुत्तों को कहा जाता है, उसका साइंटिफिक नेम है, तो उन्हीं के जो अध्ययन को कहते हैं साइनोलॉजी। तो ये भी याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर भारत के कुछ भागों में मिट्टी का रंग लाल होने के कारण क्या है? तो जो मिट्टी में लाल रंग होता है वो किसकी वजह से होता है, ये पूछा गया है। ऑप्शन है मैग्नीशियम की मौजूदगी, बी ऑप्शन है फॉस्फेट की मौजूदगी, सी ऑप्शन है फेरिक ऑक्साइड की मौजूदगी और डी ऑप्शन है खाद मिट्टी की मौजूदगी। तो इसका आंसर हो जाएगा फेरिक ऑक्साइड। तो फेरिक ऑक्साइड की वजह से जो है वो मिट्टी जो है वो लाल होती है, तो याद रखना। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सी एक वेक्टर मात्रा है? तो वेक्टर जो अपनी मात्रा होती है, क्वांटिटी की पूछा गया है, तो वेक्टर के अंदर कौन कौन सी आती हैं? वेक्टर जो रहती हैं अपनी विस्थापन हुआ, वेग हुआ, त्वरण हुआ और जो बल हुआ, संवेग हुआ, तो ये सब जो है वो वेक्टर क्वांटिटी के अंतर्गत आती हैं, जिसे जो है वो सदिश राशि भी कहा जाता है। सदिश हुई, अदिश हुई, तो ये अलग अलग राशियाँ होती हैं। अदिश राशि के अंदर जब बात की जाए तो द्रव्यमान हुआ और कार्य हुआ, समय हुआ और स्पीड हुई, तो ये सब जो है वो अदिश राशि। अदिश सदिश राशि क्या होती है? सदिश राशि जिनकी दिशा होती है और अदिश राशि की कोई दिशा नहीं होती। जैसे कि अब मान लो कार्य है, तो कार्य क्या मतलब दिशा थोड़ी ना है उसमें, कार्य वही कार्य है। लेकिन अगर बात की जाए विस्थापन हुआ तो कोई बॉडी है तो उसमें अगर फोर्स लगा रहे हैं तो वो थोड़ा मूवमेंट करेगी। त्वरण हुआ, एक्सीलरेशन हुआ, तो जैसे कोई पिंड है तो उसको घुमा रहा है तो इसका इधर लगेगा अपना, लगेगा नहीं लगेगा, तो ये जो है वो दिशा होते हैं, इस दिशा में लग रहा है, फिर इस दिशा में लग रहा है, तो ये अलग अलग चीज़ें हैं वेक्टर और स्केलर क्वांटिटी, तो इन सभी को याद रखना है। तो ये थे आज के क्वेश्चन। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करें, और जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें, जिसके माध्यम से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो मिलते अगली वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.